प्रश्न संख्या सोलह, यदि x बराबर रूट तेरह प्लस दो रूट तीन है तो x माइनस एक बटा एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न सोलह में दिया है, क्या दिया हुआ है, x बराबर रूट तेरह प्लस दो रूट तीन, x बराबर कितना दिया हुआ है, रूट तेरह प्लस दो रूट तीन। तो x माइनस एक बटा एक्स का मान निकालने के लिए कह रहा है। तो देखिए हम लिखेंगे यहाँ पे, तो x बराबर दिया हुआ है तो हम पहले एक बटा एक्स बराबर इसको लिख लेंगे। तो एक बटा एक्स बराबर हो जाएगा रूट तेरह प्लस दो रूट तीन, रूट तेरह प्लस दो रूट तीन, एक बटा एक्स बराबर हो जाएगा एक बटा एक्स बराबर इतना दिया हुआ है तो एक बटा एक्स बराबर एक, एक बटा इतना कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हर क्या है, अपरिमेय है, तो हर का हम परिमेयकरण करेंगे पहले। तो लिखेंगे एक बटा रूट तेरह प्लस दो रूट तीन गुना रूट तेरह माइनस दो रूट तीन बटा रूट तेरह माइनस दो रूट तीन, ठीक है। इसको कोष्टक में हम कर देंगे। हर का परिमेयकरण करने के लिए देखिए यहाँ पे प्लस में है रूट तेरह प्लस दो रूट तीन, तो हम गुना करेंगे रूट तेरह माइनस दो रूट तीन से, अंश और हर दोनों को। तो अब इसको हम गुना करेंगे, रूट तेरह माइनस दो रूट तीन को एक से गुना करेंगे तो कितना आएगा, रूट तेरह माइनस दो रूट तीन बटा a plus b into a minus b, क्या हो जाएगा, a square minus b square. तो रूट तेरह का वर्ग माइनस दो रूट तीन का वर्ग, तो रूट तेरह माइनस दो रूट तीन बटा रूट तेरह का वर्ग कितना होगा, तेरह माइनस दो रूट तीन का वर्ग, दो का वर्ग चार, रूट तीन का वर्ग तीन, तो चार तिया कितना हो जाएगा बारह, यानी आ चुका है कितना, तो तेरह में से बारह घटाएंगे तो एक आएगा, तो इसका आ चुका है रूट तेरह माइनस दो रूट तीन, एक बटा एक्स बराबर, यानी एक बटा एक्स का मान आ चुका है कितना, रूट तेरह माइनस दो रूट तीन। अब बटा में एक लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो इसका उत्तर हो गया रूट तेरह माइनस दो रूट तीन। अब हमसे पूछ रहा है क्या पूछ रहा है, x minus x minus एक बटा एक्स पूछ रहा है। तो देखिए तो x minus एक बटा एक्स बराबर कितना होगा, तो x बराबर कितना दिया हुआ है रूट तेरह प्लस दो रूट तीन। तो यहाँ पे हम लिखेंगे रूट तेरह प्लस दो रूट तीन, ठीक है, माइनस, यहाँ पे माइनस का चिन्ह देंगे, इसको भी, भी हम कोष्टक में कर लेते हैं। तो ये हो गया x का मान, और एक बटा एक्स का मान देखिए आया है रूट तेरह माइनस दो रूट तीन, तो लिखेंगे यहाँ पर रूट तेरह माइनस दो रूट तीन, इसको भी हम कोष्टक में कर लेंगे। तो बराबर हो जाएगा रूट तेरह प्लस दो रूट तीन, देखिए माइनस है इसलिए सबका चिन्ह बदल जाएगा, तो माइनस रूट तेरह हो जाएगा, प्लस में है तो ये माइनस में बन जाएगा क्योंकि बाहर कोष्टक के बाहर माइनस है, यहाँ पे माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो जो प्लस में था वो माइनस में हो गया, जो माइनस में था वो प्लस में। तो देखिए प्लस रूट तेरह माइनस रूट तेरह कट जाएगा, तो क्या बचा दो रूट तीन प्लस दो रूट तीन, तो दो रूट तीन प्लस दो रूट तीन कितना हो गया चार रूट तीन। तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है x minus एक बटा एक्स बराबर कितना चार रूट तीन। तो यही हमसे पूछ रहा था। तो पहले हम एक बटा एक्स का मान निकाल लेंगे, उसके बाद x minus एक बटा एक्स करेंगे तो उत्तर आ जाएगा चार रूट तीन। प्रश्न संख्या सत्रह, यदि x बराबर दो प्लस रूट तीन है तो निम्नलिखित व्यंजकों के मान ज्ञात करें। पहला एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर, दूसरा एक्स क्यूब प्लस एक बटा एक्स क्यूब। तो प्रश्न सत्रह में हम लिखेंगे दिया है x बराबर कितना दिया है दो प्लस रूट तीन, x बराबर दिया है दो प्लस रूट तीन। तो हम पहले एक बटा एक्स निकालेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे एक बटा एक्स बराबर कितना हो जाएगा एक बटा दो प्लस रूट तीन, ठीक है, एक बटा एक्स बराबर एक बटा दो प्लस रूट तीन, तो बराबर, अब यहाँ पे हर में अपरिमेय आ गया, एक बटा एक्स करने पे एक बटा दो प्लस रूट तीन हो गया, तो हर क्या हो गया दो प्लस रूट तीन। तो इसका हम पहले परिमेयकरण करेंगे हर का, तो बराबर लिखेंगे एक बटा दो प्लस रूट तीन गुना दो माइनस रूट तीन बटा दो माइनस रूट तीन, ठीक है। तो कितना आ जाएगा देखिए दो माइनस रूट तीन गुना एक, दो माइनस रूट तीन बटा A plus B into A minus B, तो दो का वर्ग A square minus B square होता है, तो दो का वर्ग माइनस रूट तीन का वर्ग, तो कितना आ जाएगा बराबर दो माइनस रूट तीन बटा, देखिए दो का वर्ग चार, रूट तीन का वर्ग तीन, यानी कितना आ गया दो माइनस रूट तीन, क्योंकि चार में से तीन जाएगा तो एक आएगा, तो इसका एक बटा एक्स बराबर कितना आ गया दो माइनस रूट तीन। तो अब हम पहले निकाल लेंगे एक्स प्लस एक बटा एक्स, ठीक है। एक्स प्लस एक बटा एक्स क्यों निकालेंगे, क्योंकि x square plus x square निकालना है और दूसरा में x cube plus x cube, तो पहले हमें एक्स प्लस एक बटा एक्स निकालना होगा। तो एक्स का मान कितना है दो प्लस रूट तीन, तो हम लिखेंगे यहाँ पे दो प्लस रूट तीन, ये हो गया एक्स का मान, प्लस एक बटा एक्स का मान कितना आया दो माइनस रूट तीन, तो दोनों का मान हम रख चुके हैं यहाँ पे, एक बटा एक्स बराबर आया दो माइनस रूट तीन। देखिए एक बटा एक्स हम निकाले हैं इस तरह से, तो दो माइनस रूट तीन, तो प्लस रूट तीन माइनस रूट तीन कट जाएगा, क्योंकि शून्य आ जाएगा प्लस माइनस, तो इसका उत्तर क्या हो गया दो और दो चार, तो एक्स प्लस एक बटा एक्स बराबर कितना आ गया चार। तो पहला अब हल करेंगे हम प्रश्न सत्रह का पहला, क्योंकि x plus एक बटा एक्स आ गया है चार, तो पहला में पूछ रहा है एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर बराबर, ये पूछ रहा है हमसे, तो देखिए ए स्क्वायर प्लस एक बटा ए स्क्वायर बराबर क्या होता है, तो एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर बराबर हम कैसे निकालेंगे, देखिए इसका फॉर्मूला होता है, हम रफ में बता रहे हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus B square plus two A B. तो हमें निकालना है A square plus B square बराबर, देखिए क्योंकि A square plus B square की जगह पे है एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो A square plus B square को हम यहीं पर रहने देते हैं, ठीक है, यहीं पर रहने दिए इसके नीचे, तो हो जाएगा ए प्लस बी का whole square minus two A B, देखिए प्लस टू ए बी इधर आके माइनस टू ए बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बन चुका है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसी के जगह पे क्या लिखेंगे, एक्स प्लस एक बटा एक्स का होल स्क्वायर माइनस दो गुना एक्स गुना एक बटा एक्स, ठीक है। देखिए तो ए प्लस बी का whole square minus two A B, A square plus B square बराबर ए प्लस बी का whole square minus two A B, ठीक है। तो देखिए एक्स से एक्स कट जाएगा यहाँ पे, तो बराबर एक्स प्लस एक बटा एक्स का होल स्क्वायर, तो एक्स प्लस एक बटा एक्स बराबर हम ला चुके हैं चार, तो चार का वर्ग करेंगे माइनस दो। देखिए यहाँ पे वर्ग है तो इसलिए वर्ग करेंगे तो चार चौक सोलह, यानी सोलह माइनस दो कितना आ गया इसका उत्तर, बराबर सोलह माइनस दो कितना आया, चौदह। तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है। तो पहला का तो उत्तर आ गया है चौदह। अब दूसरा हम हल करेंगे। तो दूसरा है एक्स क्यू प्लस एक बटा एक्स क्यू। तो देखिए A cube plus B cube बराबर क्या होता है, तो A cube plus B cube बराबर होता है, तो A cube plus B cube का भी देखिए हम फॉर्मूला निकाल लेते हैं। तो ए प्लस बी का होल क्यू बराबर क्या होता है, A cube plus B cube plus three A B A plus B, यही होता है। तो हमें निकालना है देखिए A cube plus B cube, यहाँ पे देखिए A cube plus B cube के रूप में है, ठीक है, यानी ये निकालना है। तो A cube plus B cube बराबर क्या हो जाएगा, तो इसको हम यहीं पे रहने देते हैं, ठीक है। मान लीजिए हम इसको यहाँ पे लिख देते हैं A cube plus B cube, इसको हम बराबर के दायां तरफ ही रहने देते हैं, बाकी सबको इधर लेके आ जाते हैं। तो ए प्लस बी का होल क्यूब, देखिए यहाँ पे प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस तीन A B A plus B, तो आ चुका है A cube plus B cube बराबर ए प्लस बी का होल क्यूब माइनस तीन ए बी गुना ए प्लस बी, ठीक है। तो इस फॉर्मूला पे हम सेट कर लेंगे। तो इसको हम लिखेंगे देखिए एक्स प्लस एक बटा एक्स का होल क्यूब माइनस तीन ए बी यानी तीन गुना एक्स गुना एक बटा एक्स और एक्स प्लस एक बटा एक्स, ठीक है। तो देखिए A cube plus B cube बराबर ए प्लस बी का होल क्यूब माइनस तीन ए बी गुना ए प्लस बी, ठीक है। तो ये फॉर्मूला पे सेट हो चुका है। अब देखिए x plus एक बटा एक्स बराबर हम लेके आ गए थे, कितना लाए थे, चार लाए थे, तो चार का घात तीन करेंगे माइनस, यहाँ पे देखिए x x cut गया तो तीन गुना, अब x plus एक बटा एक्स हम कितना लाए थे, चार लाए थे, ठीक है। पहला में हम इसके पहले वाला हिसाब में हम ला चुके हैं, मतलब प्रश्न सत्रह में देखिए इसमें एक बटा एक्स बराबर हम पहले निकाल करके एक्स प्लस एक बटा एक्स हम ला चुके हैं, उसके बाद पहला हल किए थे तो चार आया था, तो उसी को हम यहाँ पे रखेंगे एक्स प्लस एक बटा एक्स के जगह पे, और यहाँ भी एक्स प्लस एक बटा एक्स के जगह पे, तो कितना हो जाएगा चार का घात तीन, चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, माइनस चार तिया बारह, तो चौंसठ में से बारह घटाएंगे, चार में से दो गया दो, छः में से एक गया पाँच, तो देखिए दूसरा का भी उत्तर आ चुका है कितना, बावन। ठीक है, तो प्रश्न सत्रह का दूसरा भी हम इस तरह हल कर लेंगे।